Chatra में घोर नक्सल प्रभावित सिमरिया प्रखंड के फतहा गांव के बेरोजगार युवक इन दिनों आत्मनिर्भरता की मिसाल पेश कर रहे हैं। यहां के युवा हुनर के बल पर बेरोजगारी को मुंह चिढ़ाते नजर आ रहे हैं और इनकी कढ़ाई और जरी के काम की तारीफ प्रदेश के कई जिलों में हो रही है। इनके बनाए सामानों की राज्य के कई जिलों में मांग हो रही है। यहाँ के बेरोजगार युवाओं ने मिसाल पेश करते हुए कढ़ाई और जरी का काम शुरू कर रोजगार को एक नया आयाम दिया है। ऐसे में अगर इन होनहार युवाओं को सरकारी मदद मिल जाए तो इनका ये हुनर उद्योग का रूप धारण कर सकता है, क्योंकि यहाँ के करीब पाँच दर्जन बेरोजगार युवा अपनी कारीगरी से राज्य के बाजार की रौनक बढ़ाने में जुटे हैं। सिमरिया के फतहा गांव के कारीगरों को हर दिन 400 से 500 रुपए तक की कमाई होती है। एक साड़ी में कढ़ाई का काम करने में एक कारीगर को पाँच से छह दिन लगते हैं। इसके बदले उन्हें तीन से चार हजार रुपए मिलते हैं। इसी तरह एक दुपट्टे को तैयार करने में कारीगर को तीन दिन लगते हैं। इसके बदले उन्हें पंद्रह सौ रुपए मिलते हैं। एक ब्लाउज में भी उन्हें एक से दो दिन का समय लग जाता है, जिसके बदले उन्हें आठ सौ रुपए तक की आमदनी होती है।
कढ़ाई का काम भी करते हैं और पढ़ाई भी करते हैं और गाँव में ही रह के पंद्रह से बीस हज़ार तक कमा लेते हैं। मेरा सीखने में छः महीना लगा था और काम करते हुए लगभग छः साल हो गया है। घर परिवार भी चला लेते हैं ही यही काम करके।
पहले भी इस गांव के कारीगर दिल्ली और मुंबई जैसे बड़े शहरों में जाकर अपनी कारीगरी का लोहा मनवा चुके हैं। ये कारीगर वहां जाकर कढ़ाई और जरी का काम करते थे। बाद में कारीगरों ने इस, इस काम को गांव में ही करने का फैसला लिया। कारीगरों का उद्देश्य था कि गांव के अन्य बेरोजगारों को इस व्यवसाय से जोड़कर गांव को कढ़ाई और जरी के क्षेत्र में पहचान दिलाई जाए। ऐसे में कारीगरों को इस योजना को अमली जामा पहनाने में थोड़ी परेशानी जरूर हुई, लेकिन उन्होंने इसका भी जुगाड़ निकाल लिया। दिल्ली मुंबई से लौटकर गांव पहुंचे कारीगरों को पहले तो ऑर्डर नहीं मिला, लेकिन रांची में व्यवसायियों से संपर्क स्थापित करने के बाद उनकी इस समस्या का समाधान हो गया। राज्य के व्यवसायियों ने उन पर विश्वास जताते हुए न सिर्फ ऑर्डर दिया बल्कि पूंजी देकर भी उनकी मदद की। कारीगरों का कहना है कि राज्य राज्य के व्यवसायियों की तरह ही अगर सरकार दरियादिली दिखाकर कारीगरों की थोड़ी मदद कर दे तो उनका ये व्यवसाय लघु उद्योग का रूप धारण कर सकता है।
कढ़ाई के काम का इतिहास तो दिल्ली से स्टार्ट हुआ है। दिल्ली जमशेदपुर लेडीज राम कॉलेज के सामने हम डेढ़ साल रहे हैं और वहीं पे कढ़ाई का ट्रेनिंग दिए हैं और वहीं सीखे हैं और वहाँ से सीखने के बाद हम सीधे रांची पकड़े हैं और रांची में ही हम काम किए लगभग एक डेढ़ साल और वहाँ काम करने के बाद फिर काम हम स्टार्ट किए हैं फतहा गांव में, जो सिमरिया प्रखंड में पड़ती है। हमारे साथ लगभग पंद्रह से बीस लड़के जुड़े हुए हैं और सभी काम कर रहे हैं अपने घर में इत्मीनान से। महीना भर काम करेगा तो वही पंद्रह से अठारह हज़ार तक महीना में काम कर ले। ये काम तो हम लोग रांची पहुंचाते हैं, पर रांची से ये काम सब बाहर जाता है।
इन बेरोजगार युवाओं को रांची के कपड़ा व्यवसायी साड़ी, सलवार, सूट, दुपट्टा और ब्लाउज बनाने का काम तो दे रहे हैं, लेकिन मेहनत की अपेक्षा इन कारीगरों को उचित मूल्य नहीं मिल रहा है। बावजूद ये पापी पेट के खातिर दिन रात मेहनत कर आकर्षण और खूबसूरत कढ़ाई कर कपड़ों को रांची के मीडिया में भेजते हैं, ताकि इनके रोजगार का पहिया निरंतर प्रगतिशील रहे और इन्हें रांची की तरह अन्य जिलों और राज्यों में भी राज्यों से भी ऑर्डर मिल सके। पंजाब केसरी टीवी के लिए Chatra से अशोक तुलसियान की रिपोर्ट।